इसके पिछले वीडियो में JavaScript Refresher को पढ़े थे, इस वीडियो में React JSX को पढ़ेंगे। React Setup में एक प्रोजेक्ट को क्रिएट किए थे, तो यहाँ पे src फोल्डर में जाएंगे, app.jsx में कुछ पहले से कोड है, ये कोड प्रोजेक्ट को क्रिएट करने पे आता है, तो इसका आउटपुट कुछ इस तरीके से रहता है। तो अभी के लिए इस कोड का कोई यूज है नहीं, तो इसको क्लीन करेंगे और यहाँ पे अपना कोड लिखेंगे। इंट्रोडक्शन वीडियो में मैं एक VS Code extension को इंस्टॉल कराया था जिसका नाम है ये सेवन, उसका यहाँ पे यूज करेंगे। जैसे हमको React फंक्शनल कंपोनेंट चाहिए तो यहाँ पे टाइप करेंगे आर एफ सी ई, यहाँ पे सजेस्ट कर रहा है React फंक्शनल एक्सपोर्ट कंपोनेंट, तो इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे तो ये एक कोड बन गया। ये कोड क्या है, तो ये इसमें React को इंपोर्ट किया गया है React से, और ये एक नॉर्मल फंक्शन को बनाया गया है जो रिटर्न कर रहा है JSX, और यहाँ पे इस फंक्शन को एक्सपोर्ट कर दिया गया है ताकि दूसरे फाइल में इसे एक्सेस कर सकते हैं या कंपोनेंट में एक्सेस कर सकते हैं। ये कोड आपको समझ आ गया होगा। देन एक और है, एक है React एरो फंक्शन कंपोनेंट, यहाँ पे ये कोड आ गया। React फंक्शनल कंपोनेंट था, ये आपका React एरो फंक्शनल कंपोनेंट है। इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आर एफ सी करता हूँ React फंक्शनल कंपोनेंट, और जब ये करने पे ऐसे कुछ आउटपुट आएगा, इस तरह से ये आउटपुट आ रहा है। ये कुछ सी एस एस ले रहा है, app dot C S S में पहले से सी एस एस लिखा गया है, इसको क्लीन करेंगे, और index dot C S S में भी पहले से सी एस एस लिखा गया है, तो इसको भी क्लीन करेंगे, इनका अभी कोई नीड नहीं है। तो ये आपका अब अच्छे से दिख रहा है, कोई सी एस एस अप्लाई नहीं है। तो आप यहाँ पे जो भी चेंजेस करेंगे, लिखेंगे हेलो वर्ल्ड, तो यहाँ पे चेंजेस रिफ्लेक्ट करेंगे। तो ये आपको कोड समझ आ गया कि इंपोर्ट क्या है, फंक्शन और एक्सपोर्ट क्यों कर रहे हैं। देन पॉइंट ये है कि JSX है क्या। तो JSX को समझने के लिए आपके लिए एक डॉक्स मैं बनाया हूँ, React JSX docs, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पे पढ़ते हैं JSX है क्या। पहला पॉइंट ये है कि JSX stand for JavaScript XML। Second point है कि JSX हमें React में HTML लिखने को अलाउ करता है। JSX को आप HTML भी बोल सकते हैं, बस थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं, बट वो एक तरह का HTML ही है। प्लस पॉइंट ये है कि JSX में आप JavaScript को लिख सकते हैं और नॉर्मल HTML में JavaScript नहीं लिख सकते। तो JSX के हेल्प से ही आप HTML में JavaScript को लिख सकते हैं। तो आपको what is JSX clear हो गया होगा कि JSX क्या है। तो नॉर्मल JSX HTML ही होता है, बस थोड़े बहुत चेंजेज होते हैं। अब रूल्स को पढ़ेंगे। रूल्स को पढ़ने से पहले कि JSX होता कहाँ है, तो ये जो आपका कोड दिख रहा है तो JSX आपका यहाँ पे होता है और यहाँ पे आप JSX को लिख सकते हैं। और जो भी आपको JavaScript का फंक्शन लिखना हो वो इसके अंदर लिख सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी फंक्शन या वेरिएबल बनाना हो तो ये फंक्शन के नीचे लिखेंगे। फंक्शन और रिटर्न के बीच में आप फंक्शन बना सकते हैं, कोई वेरिएबल बना सकते हैं। और JSX का पार्ट है यहाँ पे, नॉर्मल मैं बोलूँ HTML यहाँ पे लिख सकते। दो काम यहाँ पे करना है, यहाँ पे आप JSX लिखेंगे और यहाँ पे कोई फंक्शन वेरिएबल यहाँ पे लिखेंगे। फर्स्ट रूल है कि HTML code को रैप करो एक पेरेंट एलिमेंट से। इसका क्या मतलब है, जैसे आप यहाँ पे h1 लिए हेलो, एक और पैराग्राफ लिए लॉरेम 10, ये एरर आ गया। यहाँ पे JSX expression must have one parent element, ये इसको एक पेरेंट एलिमेंट के अंदर रखना होगा ताकि ये एरर चला जाए। पेरेंट एलिमेंट यूज कर सकते हैं, एक फ्रेगमेंट React फ्रेगमेंट इसके अंदर कर देंगे तो कोई एरर नहीं आएगा और यहाँ पे वो चेंजेस दिखेंगे। और एक होता है कि यहाँ डिव को भी यूज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे डिव ले लिए तो ये वर्क वैसे कर। सिंपल ये है कि आपके पास जो भी चाइल्ड एलिमेंट है उसको पेरेंट एलिमेंट से रैप करना है, नहीं तो एक एरर आएगा। ठीक है, तो ये आपका फर्स्ट रूल ये है कि आपको रैप करना है पेरेंट एलिमेंट। फर्स्ट रूल आपको समझ आ गया हो। सेकेंड रूल ये है कि एलिमेंट को क्लोज करें। HTML में जो भी सिंगल टैग है उसको सेल्फ क्लोज करें, एलिमेंट को क्लोज रखें। कैसे? ये इनपुट, तो ये एरर आएगा। ये सिंगल टैग है और सिंगल टैग में ये क्लोज नहीं है तो यहाँ पे एक क्लोज का लगाएंगे, ये एरर चला जाएगा। इसे सेल्फ क्लोज करेंगे। ठीक है, एलिमेंट मस्ट बी क्लोज, ये क्लोज। जैसे एक और है बी आर करके जो ब्रेक का यूज करते हैं स्पेस लेने के लिए, तो ये भी सिंगल टैग है, तो इसको सेल्फ क्लोज करते हैं तो ये एरर चला जाएगा। जैसे एच आर है, ये इसको भी सेल्फ क्लोज करना होगा। सेकेंड रूल भी आपको समझ आ गया। थर्ड रूल ये है कि क्लास को क्लास नेम से करेंगे। जो नॉर्मल HTML है उसमें क्लास यूज करते थे, बट आप React में HTML को यूज करना हो तो क्लास को क्लास नेम से चेंज करेंगे, क्लास से क्लास नेम को यूज करेंगे। क्यों करेंगे? तो यहाँ पे class not use in JSX because class already present in JSX in the form of reserve keyword. Class को आप JSX में यूज नहीं कर सकते क्योंकि क्लास पहले से JSX में प्रेजेंट है एक रिजर्व कीवर्ड के फॉर्म में। क्लास को क्लास नेम से यूज करेंगे। जैसे यहाँ पे मैं लेता हूँ एक एच वन हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे क्लास लेंगे, जैसे एक एरर आएगा जैसे ऐप, ठीक है। और फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करते रहेंगे ताकि कोड को समझना इजी होता है। तो यहाँ पे जाएंगे हेलो वर्ल्ड, यहाँ पे तो चल रहा है, कोई इशू नहीं है, बट आप कंसोल में जाएंगे तो यहाँ पे एरर देखिए, रिफ्रेश करेंगे एक एरर आएगा, invalid DOM property class class did you mean class name at H one और एट ऐप। एच वन टैग में और ऐप कंपोनेंट में आप क्लास को क्लास नेम से क्लास को क्लास नेम से यूज़ कीजिए, ये एक एरर रहेगा। तो यहाँ पे आप क्लास को क्लास नेम कर देंगे तो ये एरर आपका चला जाएगा। यहाँ पे ये कोई एरर। फोर्थ रूल को देखेंगे, यहाँ पे JSX के अंदर आप इफ एल्स कंडीशन नहीं दे सकते हैं। यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर देंगे। टर्नरी ऑपरेटर क्या है और कैसे यूज़ करना है इसको देखेंगे। तो यहाँ पे क्या है कि JSX के हेल्प से आप HTML के अंदर JavaScript लिख सकते हैं। HTML के अंदर JavaScript कैसे लिखेंगे, तो कर्ली ब्रैकेट लेंगे और कर्ली ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग किए हाई, तो ये कंसोल पे रिफ्लेक्ट करेगा। यहाँ पे देखिए हाई, ठीक है। तो आप HTML के अंदर JavaScript को लिख लिए और वही नॉर्मल HTML रहता तो आप नहीं लिख सकते। तो यहाँ पे एक टर्नरी ऑपरेट बनाते हैं, एक कर्ली ब्रैकेट लेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वेरिएबल लूँगा const const a equal to ten और यहाँ पे एक यहाँ पे एक करली ब्रैकेट लूँगा और करली ब्रैकेट के अंदर जावास्क्रिप्ट लिखूँगा। यहाँ पे एक कंडीशन दूंगा, ए ग्रेटर देन ट्वेल्व, तो यहाँ पे ग्रेटर कर दो और नहीं तो नहीं तो स्मॉलर कर दो, ठीक है। तो ये यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो, ठीक है। तो यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर का यूज कर सकते हैं। जैसे ए जो है आपका ट्वेल्व से छोटा है तो ये स्मॉलर में आ गया। तो आप टर्नरी ऑपरेटर का कुछ इस तरीके से यूज कर सकते हैं। पहले कंडीशन देंगे तो ये कंडीशन ट्रू होगा तो ये होगा और नहीं होगा तो ये होगा। ऐसे ही ये वर्क करता है। तो आपको फोर्थ रूल समझ आ गया होगा। फिफ्थ रूल ये है कि JavaScript JavaScript expression JSX में करली ब्रैकेट के अंदर लिख सकते हैं। जैसे दो नंबर ऐड करना है, टेन प्लस टेन, ये रिफ्लेक्ट करेगा यहाँ पे। ये React में सबसे बेस्ट होता है कि आप HTML के अंदर जावास्क्रिप्ट लिख, तो आपको JSX बहुत ही अच्छे से समझ आ गया होगा। तो JSX कुछ है नहीं, बस आपका HTML है और कहाँ लिखते हैं ये आना चाहिए। तो आपको रिटर्न में HTML लिखते हैं, बस यही है। और फंक्शन और और वेरिएबल को डिफाइन करना है तो फंक्शन और रिटर्न के अंदर यहाँ पे करेंगे, और कुछ भी इंपोर्ट करना हो तो यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे और यहाँ पे इसे एक्सपोर्ट करेंगे। इस ऐप को एक्सपोर्ट इसलिए करेंगे कि ताकि दूसरे फाइल में या दूसरे कंपोनेंट में यूज कर सके। तो बस आपका JSX यही था, इतना ही था। इसका मैं डॉक्स दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।